Team India के स्टार क्रिकेटर ऋषभ पंत की सेहत पर एक बड़ी खबर आई है। ऋषभ पंत के पैर में लिगामेंट की एमआरआई में देरी हो रही है। लिगामेंट की एमआरआई दो तीन दिन बाद हो पाएगी। घुटने का लिगामेंट फटने की वजह से ऋषभ पंत को आठ नौ महीने क्रिकेट से दूर रहना पड़ सकता है। देहरादून के मैक्स अस्पताल में पांच स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स टीम की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। लिगामेंट घुटने की दो हड्डियों को जोड़ने का काम करता है, इलास्टिक होता है और इसके ठीक होने में कई महीनों का वक्त लगता है। bcci और मैक्स अस्पताल के डॉक्टर्स इस सर्जरी या कहें कि एमआरआई पर नजर बनाए हुए हैं। पंत को दिल्ली शिफ्ट किया जाएगा या नहीं, देहरादून में इलाज होगा, इसका फैसला bcci को करना है।
डाउन नहीं होगी, उठा लीजिए।
ऋषभ पंत पर एक और बड़ी खबर आ रही है। पंत को देखने के लिए अस्पताल आएंगे सीएम पुष्कर सिंह धामी। दोपहर एक से दो बजे के बीच मुख्यमंत्री अस्पताल पहुंचेंगे, ऋषभ से मुलाकात करेंगे और डॉक्टर से उनकी सेहत का हाल जानेंगे। हादसे को लेकर पंत का बयान दर्ज कर लिया गया है। अभी देहरादून के मैक्स अस्पताल के आईसीयू में ऋषभ पंत भर्ती हैं। ऋषभ पंत कब तक पूरी तरह से ठीक हो पाएंगे, कब क्रिकेट खेल सकेंगे, इसका पता चल गया है। जब एमआरआई की रिपोर्ट आ जाएगी तो तस्वीर और स्पष्ट होगी। ऋषभ के घुटने का लिगामेंट फट गया है। लिगामेंट की एमआरआई करना जरूरी है। एमआरआई से पता चलेगा कि लिगामेंट का हाल क्या है। एमआरआई की रिपोर्ट से यह भी पता चलाना है कि लिगामेंट कब तक ठीक हो जाएगा। दो तीन दिन बाद लिगामेंट की एमआरआई की जाएगी। डॉक्टर्स के मुताबिक पैर की हालत थोड़ी ठीक होने पर ही एमआरआई हो सकती है, क्योंकि अभी एमआरआई करने से सही रिजल्ट नहीं मिलेगा। लिगामेंट ठीक होने में आठ से नौ महीने का वक्त लग सकता है। ऋषभ पंत पहले से काफी बेहतर हैं, लेकिन कई जगह गंभीर चोट होने से परेशानी हो रही है। मैक्स अस्पताल में पंत की 24 घंटे मॉनिटरिंग हो रही है। ऑर्थो न्यूरो स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम मॉनिटरिंग कर रही है। घुटने और पीठ में चोट से ज्यादा परेशानी है। ऋषभ के फोरहेड की प्लास्टिक सर्जरी हुई है और कम से कम आठ से नौ महीने उन्हें क्रिकेट से दूर रहना पड़ सकता है।
मैक्स हॉस्पिटल के ऑर्थोपेडिक सर्जन के मुताबिक इस समय ऋषभ पंत आईसीयू में ही हैं और जो लिगामेंट उसके एमआरआई के लिए करीबन बहत्तर घंटे का समय और लगेगा, इसीलिए उनको ऑब्जर्व किया जा रहा है। एक्सटर्नल इंजरीज इस समय हील हो रही हैं। पांच सदस्य डॉक्टर्स की टीम उनको मॉनिटर कर रही है, जिसमें प्लास्टिक सर्जन, उसके अलावा ऑर्थोपेडिक सर्जन, न्यूरो सर्जन और जनरल फिजिशियन भी शामिल हैं। इसकी पूरी डिटेल bcci को दी जा रही है। इंडिया टीवी को मिली जानकारी के मुताबिक करीबन आठ से नौ महीने का वक्त कम से कम ऋषभ पंत को लगेगा जब वो क्रिकेट पिच पर वापसी कर पाएंगे। इसीलिए उनको डॉक्टर्स ने हिदायत दी है कि करीबन सात से आठ महीने अभी वो क्रिकेट से दूर रहें और पूरी तरीके से अपनी इंजरी को हील करें।
यहां तक कि इस बारे में भी ऋषभ पंत को बता दिया गया है। bcci और डीडीसीए को इसकी पूरी जानकारी दी गई है। bcci के स्पाइनल इंजरीज के जो डॉक्टर्स हैं, उसके अलावा जो बोन इंजरीज के डॉक्टर हैं, वो भी सीधे तौर पर मैक्स देहरादून के सभी सीनियर डॉक्टर्स के संपर्क में हैं। कैमरा पर्सन चंद्रभान के साथ मनीष प्रसाद, इंडिया टीवी, देहरादून।
सबके मन में सवाल है कि ऋषभ पंत की गाड़ी हादसे का शिकार क्यों हुई। इसको लेकर तरह तरह की थ्योरी दी जा रही है। पंत के करीबी विधायक और हरिद्वार के एसएसपी के मुताबिक हादसा झपकी आने की वजह से हुआ।
प्राथमिक जो जानकारी मिली है उसमें यह पता चला है कि झपकी लगने के कारण जो मॉर्निंग में रहता है, इस कारण से जो है गाड़ी अनियंत्रित होकर लड़ गई थी। बाकी अन्य पहलुओं के लिए भी हम इसमें हमारी टीम जो है सीसीटीवी फुटेज अन्य चीजों की जांच कर रही है।
उनका कहना है कि एक जो होता है ना, कभी कभी जब आप रात को ड्राइव कर रहे होते तो एक हल्का सा कभी कभी फ्लिप हो जाता है। उस वो फ्लिप में जो है वो झपकी लगी है या क्या हुआ है, उसमें वो गाड़ी एकदम से डिवाइडर की तरफ मूव कर गई। जब तक वो संभलते तब तक दुर्घटना घट चुकी थी। आ, लेकिन ये है कि गाड़ी के जो एयर बैग्स थे और आ, जो गाड़ी के अंदर और सेफ्टी फीचर्स थे उनकी वजह से जान बच गई।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।